Hello friends, welcome back to my YouTube channel schooling classes. जो भी बच्चे CGPET या फार्मेसी या डिप्लोमा में एडमिशन लेना चाह रहे थे या किसी कारणवश वे एडमिशन नहीं ले पाए, वो एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं दे पाए, उन बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा गुड न्यूज़ है। अगर आप बीई करना चाहते हैं, इंजीनियरिंग करना चाहते हैं या फार्मेसी करना चाहते हैं या नर्सिंग करना चाहते हैं या फिर आप डिप्लोमा करना चाहते हैं, तो आप लोग जो भी 12वीं में परसेंटेज मिला था उसके आधार पर आप लोग बीई में, फार्मेसी में, डिप्लोमा में, नर्सिंग में एडमिशन ले पाएंगे। ठीक है, ये क्या है पूरा न्यूज़ और क्या है नोटिस, ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो जो भी लोग इस वीडियो के माध्यम से जुड़े हुए हैं वे मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आगे आने वाले जो भी अपडेट होंगे वो आप लोगों को टाइम पर मिल जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। ये नवभारत में छपी हुई एक खबर है जिसके आधार पर मैं आप लोगों को ये बता रहा हूँ कि यहाँ पर 12वीं के आधार पर बी फार्मेसी में प्रवेश, 12वीं के आधार पर आप लोगों का बी में, फार्मेसी में, डिप्लोमा में आदि में आप लोगों का अब फिर से एडमिशन हो जाएगा। अब ये आप लोगों का जो पहले एडमिशन हुआ था वो तो आप लोगों का एंट्रेंस एग्जाम के तहत हुआ था, लेकिन अभी कोई एंट्रेंस एग्जाम नहीं होगा। 12वीं के परसेंटेज के बेस पे ही आप लोगों का जो एडमिशन है वो हो जाएगा। ये पूरी इम्पोर्टेंट जो न्यूज़ है इसको आपको पूरा देखना है, क्योंकि पूरी बात क्या लिखी हुई है, कैसे आप लोगों को एडमिशन मिलेगा, आगे मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। ठीक है, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि कौन से में कितनी सीटें जो हैं वो रिक्त हैं अभी भी। ठीक है, तो यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा देना चाहता हूँ। बीई में 7045 सीटें हैं, एमटेक में 1042 सीटें खाली हैं, डिप्लोमा इंजीनियरिंग में 5548 सीटें रिक्त हैं अभी भी, डी फार्मेसी में 247 सीटें, बी फार्मेसी में 662 सीटें अभी भी आप लोगों का रिक्त है। यहाँ MBA की 529 सीटें रिक्त है, MCA की 164 सीटें अभी भी रिक्त है। तो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि अभी भी जो सीटें हैं वो फुल नहीं हुई हैं। तो जो भी अभी भी बिना एंट्रेंस एग्जाम दिए ही आप लोग अगर 12वीं के बेस पर जो परसेंटेज है आप लोगों का उसके तहत अगर आप लोग एडमिशन लेना चाहते हैं तो अभी भी ले सकते हैं। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है ये समझते हैं हम लोग। PET, PPHT, JEE प्रवेश परीक्षाओं में शामिल नहीं हो पाने वाले स्टूडेंट भी स्पॉट राउंड के माध्यम से 12वीं के आधार पर इंजीनियरिंग और फार्मेसी पाठ्यक्रमों में प्रवेश ले सकते हैं। इसी तरह 10वीं उत्तीर्ण विद्यार्थी डिप्लोमा इंजीनियरिंग में दाखिला ले सकते हैं। संस्थावार या स्पॉट ऑनलाइन काउंसलिंग की प्रक्रिया 22 नवंबर से शुरू हो रही है। तो आप लोगों का जो काउंसलिंग की प्रक्रिया है वो 22 नवंबर से, अभी 22 नवंबर से स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप 10वीं के बाद डिप्लोमा करना चाहते हैं तो भी आप एडमिशन ले पाएंगे, तो आप लोग जाके अपनी काउंसलिंग करवा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं थोड़ा, यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए इंजीनियरिंग, फार्मेसी, पॉलिटेक्निक इस स्पॉट राउंड के माध्यम से 22 नवंबर से आप लोगों का काउंसलिंग शुरू होगा। ये स्पॉट राउंड क्या होता है, जैसे कि अगर कोई सीटें रिक्त बच जाती हैं तो उसको फुल फिल करने के लिए, अगर उसको फिल करना है तो उसको स्पॉट राउंड के माध्यम से जो है प्रवेश ले लिया जाता है, ठीक है। 30 नवंबर तक लिया जा सकता है प्रवेश। आप लोगों का जो भी प्रवेश होगा वो 30 नवंबर तक ही लिया जाएगा। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है संस्थावार काउंसलिंग कार्यक्रम, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, 22 नवंबर और 23 नवंबर को प्रथम चरण के लिए ऑनलाइन पंजीयन और साथ ही साथ दस्तावेजों का परीक्षण भी किया जाएगा, ठीक है। पहले आप लोग ऑनलाइन जो पंजीयन करेंगे, उसके बाद आप लोगों का दस्तावेज दिखा जाएगा, डॉक्यूमेंट देखा जाएगा। प्रथम चरण की संस्थावार सूची 24 को जारी होगी, 25 नवंबर को प्रवेश लिया जाएगा। मतलब कि 22-23 को आप लोगों का जो भी डॉक्यूमेंट है उसको देखेंगे, 24 को आप लोगों का नाम जारी कर दिया जाएगा और 25 को आपको एडमिशन दे दिया जाएगा। इसके लिए संस्था में उपस्थित होना जरूरी है। द्वितीय चरण के लिए 26 से 27 नवंबर को पंजीकृत पंजीयन और दस्तावेज का परीक्षण होगा। 28 नवंबर को मेरिट सूची संस्थानों में उपलब्ध कराई जाएगी तथा 29 और 30 नवंबर को प्रवेश लिया जा सकता है। उम्मीद करता हूं कि जो भी बच्चे अभी छूट गए होंगे, जो कि प्रवेश लेना चाह रहे थे, किसी कारणवश वो एंट्रेंस एग्जाम नहीं दे पाए थे, बीई में या फिर डिप्लोमा में या डी फार्मेसी में या बी फार्मेसी में या एमबीए या एमसीए, किसी में भी अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो अभी आपके पास बहुत ही इम्पोर्टेंट मौका है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अभी आपके 12वीं के परसेंटेज के बेस पे ही आप लोगों को एडमिशन मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा। आने वाले अपडेट मैं तुरंत आप लोगों को बताऊँगा जैसे ही कोई अपडेट आते हैं। इसके लिए आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।